गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी के सभी? I hope सभी हेल्दी हैं, कंसिस्टेंटली प्रिपेयर कर रहे हैं। तो SBI PO का आज भी interview था और आज फिर से तीन स्टूडेंट्स ऐसे जिनके बहुत ही अलग-अलग तरह के इंटरव्यूज गए हैं। तो तीनों के से क्या-क्या चीज़ें पूछी गई, सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। एक और चीज़ मैं रिमाइंड करवाऊंगा, ये सारी वीडियोस, Interview वीडियोस नाम से एक Playlist है, वहाँ पर ऐड होता रहता है, वो वीडियो Playlist आप ज़रूर कंप्लीट कीजिएगा। साथ ही साथ ऑलिव बोर्ड की तरफ से interview के लिए एक बहुत ही शानदार फ्री Ebook है, वो डाउनलोड करके जरूर कंप्लीट करके जाइएगा। SBI PO interview वाले भी और IBPS PO interview वाले भी, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। So let's start the session. सबसे पहले कैंडिडेट के बारे में बात करते हैं क्योंकि उनका interview बहुत इंटरेस्टिंग था। उनसे कोई भी बैंकिंग अवेयरनेस का क्वेश्चन नहीं पूछा, उनसे कोई भी करंट अफेयर्स का क्वेश्चन नहीं पूछा, उनसे सारे सवाल उनके बायोडेटा फॉर्म से पूछा था। सबसे पहले इंट्रोडक्शन, फिर उसके बाद फादर्स प्रोफेशन से रिलेटेड कुछ सवाल निकल के आए, उनका जो नेटिव प्लेस था उसके बारे में डिटेल आई, और जो उनका नेटिव प्लेस जो गया था, गया की हिस्ट्री वगैरह, और इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछते रहे और इसी के साथ interview खत्म हो गया। कोई करंट अफेयर्स नहीं, कोई बैंकिंग अवेयरनेस नहीं, बायोडेटा फॉर्म में जो जो भरा था उसी से सारा सवाल रहा, और कोई current affairs, banking awareness, current news कुछ भी नहीं, ग्रेजुएशन से कुछ भी नहीं, सीधा सीधा सर सिर्फ ये पूछा था। बहुत ही मजेदार, बहुत ही यूनिक। तो ये आपके साथ भी हो सकता है, तो हर चीज़ के लिए तैयार रहना है, बस कॉन्फिडेंट रहना है, पोलाइट रहना है, विद अ स्माइल आंसर्स करने हैं, ठीक है। अब सेकंड कैंडिडेट की ओर बढ़ते हैं। उनका थोड़ा सा कन्वेंशनल, जो अपना कन्वेंशनल interview जो रहता है उसी तरह का था। आ, इनसे पूछा गया, बजट का ओवरव्यू पूछा गया कि बजट जो अभी आया अपना, आ, उसका ओवरव्यू पूछा कि बजट का थोड़ा सा ओवरव्यू दे दो, क्या क्या चीज़ें आपको पता है वो बता दो। उन्होंने डिटेल में बता दिया, आप सभी ने भी प्रिपेयर की होगी। आ, अब इनका जो बैकग्राउंड था शुभम का, आ, शुभम जो कैंडिडेट है सेकेंड नंबर कैंडिडेट, उन्होंने जो ग्रेजुएशन बीएससी कर रखी है, तो उन्होंने पूछा कि अर्थमेटिक बैंकिंग के सेक्टर में कैसे काम आ सकती है। अच्छा, आ, अब जिस जगह से वो बिलोंग करते हैं वो वर्धा डिस्ट्रिक्ट है, तो उनसे पूछा गया कि वर्धा डिस्ट्रिक्ट किस चीज़ के लिए फेमस है। तो ये सब चीज़ें तो आप तैयार करके जाओगे, आपको बता रखा है मैंने ऑलरेडी, ठीक है ना। Difference between employment and under employment, इसके बीच में अंतर पूछा था। What type of industries are there in Maharashtra, क्योंकि महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं ये। Difference between repo and reverse repo rate पूछा था। मेजर एग्रीकल्चर प्रोड्यूस उनके डिस्ट्रिक्ट का, जो वर्धा डिस्ट्रिक्ट था, उनका मेजर एग्रीकल्चर प्रोड्यूस क्या रहता है ये पूछा था। पीएम गति शक्ति के बारे में पूछा था कि क्या है ये, तो इसके बारे में उन्होंने तैयारी की थी, इससे रिलेटेड एक दो क्रॉस क्वेश्चंस। और then इनसे पूछा कि ये जो क्रिप्टो करेंसीज जो बहुत ज़्यादा चर्चा में है पिछले कुछ टाइम से, इसके बारे में आप क्या जानते हैं, व्हाट आर क्रिप्टो करेंसीज, तो इसके बारे में बताइएगा। फिर इनसे पूछा गया कि बैंक्स में इन क्रिप्टो करेंसीज का क्या रोल रहता है अगर कुछ रहता है तो, तो वो उन्होंने तैयार कर रखा था। और एक चीज़ इनसे और पूछी गई कि ये जो डिजिटल रुपी है ये किस तरह से बैंकिंग सेक्टर में हेल्प करने वाला है, क्या इसके इम्पैक्ट्स क्या होने वाले हैं, तो इसको भी इन्होंने अच्छे से तैयार किया था। इनसे रफली 10 से 12 क्वेश्चन पूछे थे और सभी इन्होंने बहुत ही, आ, बहुत ही कॉन्फिडेंटली और बहुत ही अच्छे से आंसर किया था। ठीक है, तो ये तो दो कैंडिडेट हो गए जिनका आपने देखा। पहले वाले में आपसे बहुत कम क्वेश्चन थे, सेकंड वाले में थोड़े से क्वेश्चन बढ़े। अब तीसरे कैंडिडेट का आप इंटरव्यू सुनिए, उनका तो कमाल ही हो गया, मतलब सारे सवाल उन्हीं से पूछ लिए लग रहा है मुझे। बहुत अच्छा इंटरव्यू दिया है, अनीश है जो कैंडिडेट है और बहुत अच्छे से इंटरव्यू उन्होंने अटेंड किया है पूरा का पूरा। अम, सबसे पहले उन्होंने पैनलिस्ट मुझे बताया चार मेल रहते हैं, एक फीमेल आपके रहते हैं। इनके जो फीमेल थे वही हेड थे और फीमेल मेंबर ने ही स्टार्ट किया, जो हेड होते हैं वही इंटरव्यू जनरली स्टार्ट करते हैं। तो उन्होंने पूछा कि आपके नाम का मीनिंग क्या है, ये भी मैंने आपको बताया, अपने नाम से रिलेटेड मीनिंग वगैरह का अच्छा तैयार करके जाइएगा। मैं भी अपने नाम का अच्छे से तैयार करके गया था, क्या मिथोलॉजी में क्या इसका सिग्निफिकेंस है, साइंटिफिक क्या सिग्निफिकेंस है और सारी चीज़ें जो जो होती। देन इनसे पूछा कि आपके पिताजी बिजनेसमैन हैं तो आप बैंकिंग सेक्टर में क्यों आना चाहते हैं, आप उनका बिजनेस ही कंटिन्यू कीजिएगा, उसमें तो काफ़ी पोटेंशियल है। तो ये वो तैयार करके गए थे, उनका अच्छे से इन्होंने आंसर दिया। उनको बार बार इस चीज़ पे ग्रिल करने की कोशिश की कि नहीं नहीं फिर भी बिजनेस ज़्यादा बेटर रहता, कहाँ नौकरी में, पर फिर भी उन्होंने अपना ग्राउंड नहीं छोड़ा, मतलब अपने बात पे डटे रहे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो देखना चाहते हैं कि इसको जब आपको किसी पॉइंट पे प्रेशराइज किया जाए उसको लेके आप क्या अपना स्टैंड चेंज करते हैं, आप क्या प्रेशर में आ जाते हैं, गिव इन करते हैं, आप स्ट्रेस्ड आउट हो जाते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपने काम रहे, पोलाइट रह के वही चीज़ रिपीट करें कि नहीं सर ऐसा नहीं है। अ, फिर उन्होंने आंसर भी दिया कि क्यों वो करना चाहते हैं, उसका डिटेल्ड आंसर उन्होंने दिया था। उसके बाद इनसे पूछे गया कि कौन सी ऐसी स्कीम है जो बिल्कुल ग्राउंड लेवल पे लोगों की ज़िंदगी चेंज कर रही है। तो पहला जो उन्होंने सजेशन दिया था वो थोड़ा सा गलत था, वो स्वनिधि स्कीम दी थी बट वो मनरेगा के बारे में ज-, सुनना चाहते थे। तो सेकंड अटेम्प्ट में, क्योंकि पहले में जब आंसर दिया वो, आ, आ, सेटिस्फाइड नहीं थे, तो फिर, आ, जो कैंडिडेट है उन्होंने मनरेगा जैसी आंसर दिया वो और पूरी तरह से एक्सप्लेन किया तो वो पूरी तरह से सेटिस्फाइड लगे। फिर नेक्स्ट जो पैनलिस्ट थे आ, उनसे उन्होंने पूछा कि स्टैंड अप जो इंडिया स्कीम है वो क्या है। तो यहाँ पर उन्होंने थोड़ी सी गड़बड़ कर दी, उन्होंने सुना स्टार्टअप इंडिया स्कीम, तो उसी पे उन्होंने आंसर दिया और वो थोड़े से अनसेटिस्फाइड रहे, जहाँ पर उनको थोड़ा सा डाउट हो रहा है, बट आगे का जो इंटरव्यू है वो बहुत अच्छा गया। फिर जो थर्ड पैनलिस्ट थे उन्होंने आंसर, उन्होंने क्वेश्चन पूछा, um, क्योंकि ये, आ, कॉमर्स ग्रेजुएट हैं, कॉमर्स बैकग्राउंड से आते हैं, तो कॉमर्स बैकग्राउंड वालों को बहुत डिटेल में अपने जो सब्जेक्ट है उसके बारे में पढ़ के जाना पड़ेगा, क्योंकि वो डायरेक्टली लिंक होता है बैंकिंग सेक्टर से। तो इनसे पूछा कि तीन गोल्डन रूल क्या होते हैं अकाउंटिंग के, बहुत अच्छे से उन्होंने एक्सप्लेन कर दिया। फिर इनसे पूछा कि आपने सीए या सीएस क्यों नहीं किया ग्रेजुएशन के बाद, तो इसका उन्होंने बहुत डिटेल में आंसर दे दिया। फिर उसके बाद जो फोर्थ पैनलिस्ट थे उन्होंने इनसे सवाल पूछा कि बिल ऑफ एक्सचेंज क्या होता है, उसका आंसर कर दिया। प्रोमिसरी नोट क्या होता है, bill of exchange, promissory note, दोनों का आंसर कर दिया। फिर इनसे पूछा कि जो आपकी आ, कोई भी करेंसी नोट रहता है उस पर क्या लिखा रहता है, what is written on the piece of any Indian currency note, तो उसका आंसर उन्होंने किया। फिर उन्होंने बोला कि अगर मैं किसी भी खाली पेपर पे अगर मैं वो सारी चीज़ें लिख दूँ तो क्या वो करेंसी बन जाएगी, तो उसका भी इन्होंने आंसर दिया, बहुत अच्छे से आंसर दिया और क्यों नहीं बनेगी ये भी बताया। देन इनसे पूछा गया कि देन इनका नेक्स्ट क्वेश्चन था कि जो अथॉरिटी होती है वन रुपी कॉइन पे, जो अथॉरिटी रहती है वन रुपी, क्योंकि उनके आंसर में उन्होंने कुछ ऐसा मेंशन किया था कि वन रुपी कॉइन से रिलेटेड, तो उसी पे क्रॉस क्वेश्चन बन गया कि वन रुपी कॉइन की जो नोट होता है या फिर कॉइन जो होता है उस पर अथॉरिटी किसकी रहती है, तो उन्होंने आंसर दे दिया था जिससे वो काफ़ी सेटिस्फाइड थे। फिर बिल्कुल लास्ट जो पैनलिस्ट थे उन्होंने कुछ चीज़ें इनसे पूछी। अच्छा, एक चीज़ इनसे और पूछी गई थी, आ, इनसे पूछा गया कि कब से आप बैंक एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो, और वो स्टार्टिंग में पूछ लिया था, तो जिन पे इन्होंने आंसर किया था कि मेरे को ये सेकंड ईयर है, सेकंड या थर्ड ईयर है, लास्ट ईयर एक मार्क्स से फाइनल मेरिट में ये मिस कर गए थे। बहुत अच्छे कैंडिडेट है, लास्ट ईयर भी इन्होंने अपीयर किए थे बट एक मार्क्स से मिस हो गया था मेरिट। और इनसे एक चीज़ और पूछी गई बिजनेस से रिलेटेड, इन्होंने आंसर किया ठीक है ठीक है, ये कोई टेंशन नहीं है, ये यहाँ तक बिल्कुल सही है। और सभी आंसर इन्होंने बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ फ्लुएंटली दिए। तो ये आपने तीन डिफरेंट टाइप के इंटरव्यूज देखे। एक इंटरव्यू जिसमें सिर्फ बायोडेटा फॉर्म से पूछा गया, दूसरा इंटरव्यू थोड़े पर्सनल सवाल भी, कुछ बैंकिंग अवेयरनेस भी, कुछ करंट अफेयर्स भी चीज़ें पूछ ली। तीसरा इंटरव्यू एक कॉमर्स ग्रेजुएट का जो बहुत ही डिटेल्ड, बहुत ही डिटेल्ड क्वेश्चन था, ग्रिल करने की कोशिश की बट बहुत ही अच्छे से कंप्लीट आंसर दिया। ठीक है, तो इसी तरह के इंटरव्यू एक्सपीरियंस के वीडियोस डेली बेसिस पे रहेंगे। कल भी मैंने अपलोड किया था, आज भी आप लोगों के लिए तीन कैंडिडेट्स का है। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने आप लोगों के लिए इंटरव्यू वीडियोस की जो Playlist है वो लिंक की है, वो आप जरूर कंप्लीट कीजिएगा। और साथ ही साथ ऑलिव बोर्ड जो आपको फ्री बुक दे रहा है in S B I P O and I B P S P O interview preparation के लिए, वो ज़रूर कंप्लीट कीजिएगा। वो भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, कमेंट सेक्शन में पिन भी कर दूंगा। ठीक है, now that's all for today session, take care.